के योग के तो अष्टांग आठ अंग बताए गए हैं।
आठ अंग हैं तो उसमें यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, ध्यान, धारणा, समाधि, ये अष्टांग योग है।
जी। जी।
और इन इन अष्टांग योग के अतिरिक्त भी एक और योग है, ईश्वर प्रणिधानाद्वा।
जी। जी।
ईश्वर का अपने हृदय में ध्यान करना ये सबसे बड़ा योग है।
अच्छा।
और इसी योग को गीता जी में तीन योग, तीन योगों में विभाजित किया गया। जब परमात्मा कर्म से जुड़ जाते हैं तो वो कर्म योग हो जाता है।
जी। जी।
जब परमात्मा को हम भक्ति से जोड़ते हैं तो भक्ति योग हो जाता है।
जी।
और जब परमेश्वर को हम ज्ञान से जोड़ते हैं तो ज्ञान योग हो जाता है।
जी। तो ये ज्ञान या भक्ति, ये सारी चीजें कर्म से तो जुड़ती हैं। गुरुदेव, भक्ति भी तो एक किस्म का कर्म है।
नहीं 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 नहीं, नहीं, कर्म का अर्थ यहाँ, कर्म का अर्थ यहाँ वैदिक कर्मों से है।
जी। अच्छा, मतलब कर्मकांड।
हाँ, कर्म का
अच्छा, और भक्ति का
भक्त का मनो मनोवृत्ति से,
मनोवृत्ति से है। और जो तीसरा आपने बताया ज्ञान, तो भक्ति और ज्ञान में चूंकि ये दोनों ही मनोवृत्ति के ऊपर आधारित होते हैं तो बड़ा बारीक अंतर होगा, तो वो क्या है?
ज्ञान, चिंतन, चिंतन। थोड़ा सा। एक में मस्तिष्क प्रधान है, एक में हृदय।
आहा, अद्भुत। तो मतलब ज्ञान में मस्तिष्क प्रधान हो जाता है और भक्ति में कि जब, अब ये जो मस्तिष्क और हृदय के बीच में अक्सर विभेद हम लोग सुनते आते हैं और अक्सर आम बोलचाल की भाषा में हम लोग कह देते हैं कि बुद्धि और मन या चित्त और अहंकार, तो और इसके बीच में हमें अंतर पता नहीं होता, नाम तो पता होते हैं लेकिन अंतर पता नहीं होने के कारण हमारी अवस्था इन चारों चीज़ों में एक जैसी रहती है।
भक्ति में हृदय।
तो वो अंतर कैसे पता करें?
अंतर तो शास्त्रों ने व्याख्या में कर दिया है।
अब शास्त्र तो सब पढ़ नहीं पाते।
जब जब हम किसी वस्तु का मनन करते हैं तब मनोवृत्ति होती है।
जी। जी।
जब हम जानने का प्रयास करते हैं तब बुद्धि वृत्ति होती है।
जी।
जब मान लेते हैं तो अहम वृत्ति होती है।
जी।
और जब चिंतन करते हैं तो चित्त वृत्ति होती है।
वाह, बहुत अद्भुत। अब इसमें एक झंझट ये खड़ी हो जाती है कि ये कहा जाता है कि सत्य जो होता है, एक तो सत्य हो गया कि शाश्वत सत्य की श्रेणी में आता है, और एक सत्य ऐसा होता है कि हर व्यक्ति का अपना सत्य होता है। तो फिर इस विभ्रम की स्थिति में हम किसको सत्य माने?
शाश्वत को शाश्वत को सत्य मानेंगे?
लेकिन वो शाश्वत सत्य तो उन्होंने कहा कि लाभ हानि जीवन मरण वाली बात हो गई, लेकिन जो हर व्यक्ति का, जी।
नहीं, ऐसा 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 नहीं कहा, ऐसा नहीं कहा।
जी। जी।
सत सत एव सत्यम।
जी।
सत जिसका कभी नाश न हो उसी को सत्य कहते हैं।
अद्भुत। जी।
तो शाश्वत का अर्थ जिसका कभी नाश न हो,
जी। और फिर असत्य किसको कहेंगे?
उससे विपरीत जिसका नाश होता रहे।
और फिर मिथ्या, जो अपने संतों ने कहा है कि ब्रह्मम सत्यम जगत मिथ्या, उन्होंने असत्य नहीं कहा।
नहीं, असत्य कहा।
जी।
असत्य, मिथ्या शब्द असत्य का पर्यायवाची है।
अच्छा।
और ब्रह्मम सत्यम नहीं, ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या।
अब इसमें एक चीज़ और बड़ी हम लोगों के सामने खड़ी हो जाती है, आम बोलचाल की भाषा में हम लोग अक्सर ये कर देते हैं, उन्होंने कहा कि नहीं हमारा गुरुजी के प्रति विश्वास है, उन्होंने कहा नहीं गुरुजी के प्रति श्रद्धा है, किसी ने कहा नहीं गुरुजी के प्रति आस्था है, और हम अक्सर इनको पर्यायवाची मान लेते हैं।
देखिए, विश्वास जहाँ तर्क के बाद स्थिरता आती है वो विश्वास होता है, और जहाँ तर्क बिना किए ही मन रम जाता है वो श्रद्धा होती है,
क्या बात है, अद्भुत।
और वही जब जब टिकाऊ हो जाती तो आस्था हो जाती है।
अब देखिए, आपने जितनी सरलता से इन तीनों चीज़ों के अंतर को स्पष्ट कर दिया, और हम लोग अभी तक क्या समझते थे कि ये तीनों कहीं ना कहीं एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। तो विश्वास मतलब तर्क से जिस चीज़ के प्रति हमारा समर्पण पैदा हो उसको विश्वास कहेंगे। श्रद्धा मतलब जिसमें तर्क ना हो उसको हम श्रद्धा कहेंगे और विश्वास उत्पन्न हो जाए। और जब हमारा समर्पण बिल्कुल दृढ़ हो जाए, स्थायी हो जाए, तो वह आस्था की श्रेणी में आ जाता है। गुरुदेव, एक जिज्ञासा और है कि धर्म का अर्थ क्या है और अर्थ का धर्म क्या है?
पहली बात तो जो करना चाहिए वही धर्म है,
जी।
और अन्य व्याख्याओं के पचड़े मत पड़िए।
अच्छा।
धर्म की तो बहुत बहुत व्याख्याएं ऋषियों ने की हैं।
जी।
अब नोदना लक्षणोर्थो धर्म भी कहा मीमांसाकार ने, ये तो भ्युदा यथो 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 भ्युदय निश्रेष सिद्धि सधर्म का न्यायकार ने। पर अपने लगभग बहत्तर वर्ष के आध्यात्मिक अनुभव के आधार पर मैं कह सकता हूँ कि जो करना चाहिए वही धर्म है,
जी। जी।
और जो नहीं करना चाहिए वो अधर्म है।
जी।
जहाँ शुड लग जाए
जी। शुड
वो धर्म है, और जहाँ शुड के बाद नाट लग जाए वो अधर्म है।
जी। Should not. Ji. Ji.
और अर्थ का धर्म?
अर्थ का धर्म ही कुछ नहीं होता।
अच्छा,
<laughs> अर्थ तो अर्थ का धर्म क्या होगा?
तो अर्थ व्यर्थ है।
वो तो अनर्थ है।
नहीं तो उसी व्यर्थ के चक्कर में तो आज की तारीख में पूरा अनर्थ हो रहा है, क्योंकि पूरा जगत जो है उसी अर्थ की प्राप्ति की ओर भाग रहा है।
तो let them let let them die, let them die, let them dry, let them cry, but let us fly.
ji. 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 वाह। <laughs> अक्सर एक चीज़ और होती है, हम लोग चेष्टा करते हैं कि हम अपनी धार्मिक मान्यताओं को पुष्ट रखने के लिए अक्सर उसको विज्ञान की कसौटी पे कसने का प्रयास करते हैं और उसको विज्ञान सम्मत बनाते हैं, जबकि धर्म विज्ञान से कहीं बहुत ऊंचे स्थान पर अवस्थित है।
धर्म का संबंध आस्था से जुड़ा हुआ है
जी।
और विज्ञान का आस्था से कोई लेना देना नहीं।
लेकिन आजकल ये प्रचलन में अक्सर देखा जा रहा है कि लोग उसको वैज्ञानिक तरीके से कहीं ना कहीं पुष्ट करके धर्म के प्रति अपनी वैधता घोषित करने का प्रयास करते हैं कि देखिए विज्ञान भी यह कह रहा है।
ये तो उनका पक्ष अलग होगा, पर हम, मैं जो चर्चा कर रहा हूँ, अब माता पिता की सेवा करना हमारा धर्म है।
जी। जी। जी।
अभी क्या वैज्ञानिक, इसमें कौन सी वैज्ञानिक की कसौटी पर कसेंगे बताओ?
नहीं, अक्सर ये होता है कि उन्होंने कहा कि हमारे ऋषियों ने कह दिया कि पृथ्वी तब भी गोल थी, इस टाइप का जो हम कहते हैं कि नासा ने, देखिए नासा ने ये रिपोर्ट भेजी है जो हमारे शास्त्रों में लिखा हुआ है।
नहीं, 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 ये तो ये तो केवल आनंद के लिए कहते हैं। हम धर्म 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 का संबंध हमारे आस्था से है।
अच्छा, आनंद के लिए। जी। जी।
यही बात मैंने कोर्ट में कही थी।
अच्छा।
उन्होंने कहा कि राम जन्मभूमि को आप वैज्ञानिक, मैंने कहा देखिए यहाँ विज्ञान कुछ काम नहीं, आस्था यहाँ काम करेगी।
जी।
करोड़ों वर्षों से हिंदुओं की आस्था है कि यहीं पर राम जी का जन्म हुआ था, इसलिए यह प्रमाण है।
जी।
मैंने उन लोगों से कहा था कि तुम कहते हो ना कि अमुक स्थान पर मोहम्मद साहब का बाल रखा हुआ है,
जी।
तो क्या इसमें क्या विज्ञान तुम्हारा है बताओ? कैसे माना जाए कि मोहम्मद साहब की दाढ़ी का ही बाल हो सकता है और किसी का बाल वहाँ रख दिया गया हो तो क्या करोगे?
जी।
तो वहाँ केवल मान लेना पड़ता है,
जी। मतलब तर्क की कसौटी पे आस्था नहीं कसी जाती।
नहीं कैसे ना।
आस्था का अपना विज्ञान होता है, यानी धर्म का अपना विज्ञान होता है और विज्ञान का अपना धर्म होता है। तो जो हमारे संतों ने कहा है वो शायद धर्म और विज्ञान के बीच में जो संगति हुई है उस उसका सिर्फ एक ही कारण है कि आप धर्म के विज्ञान को समझिए और विज्ञान के धर्म को समझिए। ये यही कहना चाह रहे थे। जी।
आज ऐसा हम लोग कहते हैं कि भगवान परमात्मा की कथा हमारी व्यथा को समाप्त करने का काम करती है, लेकिन आज की तारीख में हम देख रहे हैं कि धर्म जो जितना सरल है उसको धारण करने मात्र से उतने ही हम जटिल होते जा रहे हैं और हमारी व्यथाओं में वृद्धि होती जा रही है।
समस्या इस बात की है
जी।
कि हम शास्त्रीय सिद्धांतों को समझ ही नहीं पा रहे हैं,
जी।
क्योंकि हमारे अंदर आ गया है ईगो।
जी।
और एक मैं आलंकारिक भाषा में बोलूं तो ईगो के ईगो के साथ जुड़ते हैं गोविंद
जी जी।
भगवान। ईगो को देखकर गोविंद कह देते हैं, तू अपना ईगो संभाल, आई गो, मैं जाता हूँ। जो
ओके, बहुत अच्छी बात कही आपने। जी।
ईगो को देखकर भगवान तुरंत आई गो कह देते हैं।
अच्छा।
तो ज्यों ज्यों हमारा ईगो कम होगा,
जी।
त्यों त्यों गोविंद हमारे निकट आएंगे
जी।
और हमारी समस्याओं का समाधान होता जाएगा।
जी। लेकिन ये जिन प्रतिष्ठित लोगों से या ये कहें कि जिन पहुंचे हुए लोगों से हमको ईगो समाप्ति की दिशा में निर्देश मिलने चाहिए और इसी कारण हम उनके श्री चरणों में विराजते हैं, वो फिर इसका समापन का सूत्र हमको क्यों नहीं दे पा रहे आम जनता को?
स्वयं उनके पास ईगो है इसलिए
तो वो क्यों हो रहा है जब वो धर्म के प्रतिमान हैं, धर्म को धारण किए हुए हैं?
कैसे, कौन से, जिसके पास ईगो है वो धर्म का धर्म, धर्म को धारण ही नहीं कर सकता। एक जंगल में आप जानते हैं, एक कहावत है कि एक जंगल में दो शेर नहीं रहा करते, एक ही शेर रहा करता है।
जी।
या तो हृदय में ईगो रह ले या तो गोविंद रह ले,
जी। जी। लेकिन अब हम लोग तो आम लोग हैं,
अब तो दोनों तो नहीं रह सकते।
तो हम आम लोग उसी निर्देश को कि हम अपने अंदर के ईगो को समाप्त करवाने के लिए उन श्री चरणों का आश्रय ग्रहण करते हैं
जिनके जो गोविंद से निकट हो।
जो गोविंद से निकट हों, और गोविंद की चर्चा करने वाले को हम गोविंद के निकट मान लेते हैं।
तो चर्चा गोविंद की कर कहाँ कौन रहा है?
अब गोविंद के नाम पे तो चर्चा हो रही है गुरुदेव।
नहीं नहीं, यदि गोविंद की चर्चा कोई करने लग जाएगा ना तो ईगो रहेगा ही नहीं।
जी। जी, क्योंकि ये आज की तारीख में बड़ा संकट खड़ा हो रहा है।
नहीं, मैं, मैं, मैं कहने जा रहा हूँ, संकट कोई संकट नहीं है, मैं आपको परिभाषा बता रहा हूँ।
जी। जी।
यदि गोविंद की चर्चा कोई करने ही लग जाएगा तो ईगो रहेगा नहीं,
जी।
तब क्या होगा ईगो?
जी।
तब तो बस चकाचक मस्त रहो मस्ती में, आग लगे बस्ती में।
जी। गुरुदेव, हमारे बुजुर्गों ने, पूर्व के ऋषि मुनियों ने समाज को व्यवस्थित रूप से संचालित करने के लिए एक वर्णाश्रम व्यवस्था हम लोगों के सामने स्पष्ट की कि ब्रह्मचर्य आश्रम हो गया, उसके बाद इस अवस्था के बाद आप गृहस्थ आश्रम में प्रवेश कीजिए, फिर उसके बाद आप संन्यास वानप्रस्थ की तरफ, संन्यास आश्रम की तरफ जाएं, वानप्रस्थ की तरफ जाएं। ये जो व्यवस्था है आज के दौर में हम ऐसा क्या करें, क्योंकि समय काल परिस्थिति सब बदल गई है, कि ये सिर्फ हमारे चिंतन या विचार का ही विषय नहीं, आचरण में हम इसको ढाल सकें।
वर्ण और आश्रम ये हमने नहीं बनाए।
जी।
चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम
जी।
गुण कर्म विभागशः। गुण और कर्म के विभाग के अनुसार भगवान ने ही वर्णाश्रम की व्यवस्था की। इसे पोस्टें होती हैं नहीं, आईएएस होता है, पीसीएस होता है, आरएसएस होता है।
जी। जी।
तो अमुक योग्यता को जो पार कर ले वो आईएएस हो जाता है, अमुक को कलेक्टर, अमुक कमिश्नर। उसी प्रकार भिन्न भिन्न योग्यताएं हैं, उन योग्यताओं को जो प्राप्त प्राप्त कर ले वो ब्राह्मण हो गया, अमुक को जो क्षत्रिय, वो जो भी जन्मना,
जी।
क्योंकि कर्म से नहीं निर्धारण कर सकते हम,
जी।
जन्मना ही निर्धारण किया जा सकता है।
जी।
तो जैसे कोई अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ तो इसका अर्थ है कि उसने अपनी योग्यता उस कंपटीशन को उसने कंप्लीट कर लिया है।
जी।
अब हो गया ब्राह्मण, अब आगे जो कर्म करेगा उसको वो भोगेगा अपना कर्म, या तो या तो या तो उसकी उस, उसकी सर्विस निरस्त हो जाएगी या दंड मिलेगा।
जी।
पर वर्णाश्रम व्यवस्था तो चलती रहेगी, वो प्रामाणिक है।
जी।
भगवान ने ही बनाया है वर्णाश्रम व्यवस्था, इसे हमें वर्णाश्रम व्यवस्था का विरोध नहीं करना चाहिए। और वर्णाश्रम व्यवस्था में कोई हीन नहीं है, ये मुझे ये भी कहना है।
जी।
ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र चारों नाम हैं केवल।
जी।
जैसे एक पिता, जैसे आप अपने अपने बेटे, किसी बेटे का नाम अभिनव रख दिया, किसी का नाम गौरव रख दिया, इसमें उसके उत्कर्ष या अपकर्ष की बात नहीं है, नाम रख दिया गया।
जी। जी।
तो वेद ने चारों वर्णों का नाम रख दिया था,
जी।
ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। शूद्र का अर्थ नीच नहीं होता,
जी।
शोभनो द्रव सु परमात्मा द्रवती यस्मिन, जिसमें पर, जिस पर परमात्मा बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, उसे शूद्र कहते हैं।
अच्छा, और वो इसलिए उनके हिस्से में सेवा आई क्योंकि परमात्मा प्रसन्न उस पर बहुत जल्दी होते हैं जो संपूर्ण समाज की सेवा करते हो।
समाज की सेवा करने के लिए क्या, राष्ट्र की सेवा करने के लिए कहा कि राष्ट्र की सेवा करो।
जी। जी।
अब जीवन भर थोड़े वो ब्राह्मण का चप्पल उठाता रहेगा,
जी।
नहीं।
जी। अब इसमें गुरुजी जैसे ब्रह्मचर्य हमसे कहा गया कि हमको ब्रह्मचर्य धारण करना चाहिए अपने चरित्र के निर्माण के लिए।
हाँ।
फिर उन्होंने कहा कि गृहस्थ आश्रम में एक आयु के बाद आप प्रवेश करें। फिर कहा गया कि नहीं भाई, एक आयु के बाद आप वानप्रस्थ ही हो जाएं। फिर अपने चरित्र का निर्माण करने के लिए आप फिर संन्यास की अवस्था को धारण करें। तो वर्तमान युग में रहते हुए हम इन तमाम दिशा निर्देशों का पालन कैसे कर सकते हैं?
कर सकते हैं। और एक व्यवस्था और भी है।
जी।
ये तो सामान्य व्यक्ति के लिए व्यवस्था हुई कि पहले वो ब्रह्मचर्य का पालन करे, फिर गृहस्थ का पालन करे, फिर ब्रह्म वानप्रस्थ का, फिर संन्यास का।
जी।
और एक श्रुति और यदहरेव निर, निर्विद्येत तदहर, यदहरेव विरजेत तदहरेव निर्विद्येत। जिस समय व्यक्ति को वैराग्य हो जाए उसी समय वो संन्यास ले सकता है।
तो इसमें आयु का संबंध नहीं है, ये अवस्था की स्थिति है।
नहीं। अब जैसे मान लीजिए हमने रामचंद्र दास को विरक्त वेश दे दिया,
जी।
अब इनको विरक्त वेश गृहस्थाश्रम को पहले इनको विरक्त वेश दे दिया कि हम, हम जान गए कि ये व्यक्ति अब, अब निर्वीण हो चुका, अब संन्यास को संभाल सकता है।
जी। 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 जी।
शंकराचार्य ने आठ वर्ष में संन्यास ले लिया था।
जी।
जो जितनी जल्दी ले सके।
जी।
हमारी अवधि की भाव कहावत है, टूटे ही घोड़ी सांझे पलान ले चाहिए।
जी।
जब घोड़ी कमजोर हो तो शाम को ही उसकी उसकी यात्रा शुरू कर देनी चाहिए। अब शरीर का क्या भरोसा, इसे जितना जल्दी हो सके उतना भगवान का भजन जल्दी करना चाहिए।
जी। तो मतलब ये चारों अवस्थाएं साथ में रह सकती हैं और हमारा चरित्र का निर्माण हो सकता है।
मैंने बार बार कहा है,
जी।
लोग ब्रह्मचर्य का गलत अर्थ लेते लेने लगे हैं।
जी।
अविवाहित होकर अविवाहित व्यक्ति भी ब्रह्मचर्य का पालन नहीं करता, विवाहित व्यक्ति भी ब्रह्मचर्य का पालन करता है। गृहस्थ को सबसे बड़ा उपाय शास्त्रकार ने बताया कि अपनी पत्नी से जितना चाहे उतना प्रेम कर सकता है।
पर पराई नारी के केवल चरण तक उसकी दृष्टि जानी चाहिए। यदि पराई नारी के मुख पर उसकी दृष्टि चली गई, उसी दिन सारे पुण्य उसके समाप्त हो जाएंगे और न उसको गुरु बचा सकेंगे न गोविंद बचा सकेंगे,
ना गुरु बचा सकेंगे और ना ईश्वर बचा सकेंगे।
नहीं कोई नहीं बचा सकेगा।
जी।
इसे हमें पहले गृहस्थ को कुछ नहीं करने की आवश्यकता है,
हम्म।
कोई जप नहीं, कोई तप नहीं, कोई ये सब तो हमारे लिए छोड़ दीजिए, हम तो कर ही रहे हैं गृहस्थों के लिए।
जी। जी।
गृहस्थ का एक ही जप है, एक ही तप है, एक ही संयम है, एक ही योग है, एक ही ज्ञान है, एक ही ध्यान है कि केवल अपनी पत्नी, अपनी अपनी पत्नी के प्रति उसकी भोग्य दृष्टि हो और सर्वत्र योग्य दृष्टि हो।
वाह।
इसे भगवान राम को तापसो ब्रह्मचारिणों कहा गया।
जी।
और आपको यह जानकर अच्छा लगेगा
जी।
कि महाभारत में कथा आती कि जब बब्रुवाहन का सिर अर्जुन ने काट दिया, जो कि अर्जुन का ही पुत्र था, अर्जुन को पता नहीं था,
जी।
और चित्रांगदा ने कहा कि इसको जिला दिया जाए,
जी।
तो भगवान कृष्ण ने कहा कि रामावतार में सीता जी के अतिरिक्त किसी नारी का मैंने चिंतन नहीं किया, तो मेरे उसी पुण्य से बब्रुवाहन जीवित हो जाए, और वही, वही हो गया।
वाह, अद्भुत। गुरुजी, एक और हम लोगों के आज की तारीख में नए बच्चों के सामने ये खड़ा होता है कि वो अक्सर कह देते हैं कि no, I am not religious but I am spiritual.
नहीं, गलत है,
वो क्या अंतर है?
गलत है। रिलीजियस और स्पिरिचुअल दोनों पर्यायवाची ही हैं। जो स्पिरिचुअल होगा वही रिलीजियस हो सकता है।
थोड़ा सा इसके ऊपर हल्का सा प्रकाश डालेंगे गुरुदेव, सरलता के लिए।
देखिए, रिलीजियस का अर्थ होता है धार्मिक, स्पिरिचुअल का अर्थ होता है आध्यात्मिक।
जी। जी।
तो धर्म ही तो अध्यात्म है।
थोड़ा सा अगर इसकी व्याख्या कर देंगे आप हल्का सा।
मैं अध्यात्म का अर्थ है जहां आत्मा का चिंतन हो,
हम्म, जी।
और धर्म का अर्थ है उसी चिंतन को जो धारण, जहां धारण किया जाए।
हम्म, कि मतलब जो विचार है उसको आचार में परिवर्तित कर दें।
प्रवृत्ति, हमारे आचार में प्रवृत्ति कर लो,
जी। तो जहाँ पे आचार और विचार के बीच में एक रूपता आ जाती है तो वो धर्म और आध्यात्म का सुखद योग हो जाता है।
बिल्कुल हो जाता है।
गुरुदेव, एक संत कबीर बड़ी उलट बांस में बात करते थे और बड़ा एक, उनकी एक चीज़ सुनने में आती है, हम चाह रहे हैं कि उसकी अगर आप व्याख्या कर दें, क्योंकि बात बड़ी उल्टी है कि कबीर दास की उल्टी बांसी कंबल बरसे और भीगे पानी, ये क्या है?
कुछ नहीं है। उल्टी बानी का अर्थ होता हम समझ नहीं पा रहे।
हाँ जी।
उल्टी बानी होता सम, जो जल्दी समझ में न आए।
जी।
संस्कृत में जल को कम कहते हैं,
जल को कम कहते हैं।
कम कहते हैं।
अच्छा।
इसे नव कंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम कहा गया ना।
जी।
और कम माने आंसू ही, जल ही जिसका बल है, वो क्या है? आंख।
आंख।
तो भगवान के प्रेम में कंबल माने आंख, आंख बरस रही है और उसको पूछते पूछते हाथ, पानी माने हाथ भीग रहा है।
जी। वाह, तो मतलब कबीर दास की उल्टी बांसी, उल्टी बानी, बरसे कंबल और भीगे पानी।
उल्टी बानी बरसे कंबल भीजे पानी।
एक चीज और आती है गुरुदेव कि कहा जाता है कि बिना, बिनु हरि कृपा मिले ही नहीं संता, और दूसरी तरफ ये बात आती है कि गुरु गोविंद दो खड़े, कि मतलब परमात्मा की जब तक कृपा ना हो तब तक संत का आश्रय हमें नहीं मिलता। और दूसरी तरफ ये कहा जाता है कि संत के अगर आप आश्रय में नहीं है।
नहीं नहीं, वो विषय आपने आपने वो विषय अलग हो गया दोनों का।
जी।
संत तो हरि की कृपा से मिलते हैं,
जी।
पर हमारे सामने दोनों खड़े हैं, गुरुदेव खड़े हों और गुरु खड़े हों, यहाँ वो संत की परवन।
जी। जी।
अब किसको प्रणाम किया जाए?
जी।
तो पहले गुरु को प्रणाम करना चाहिए, क्योंकि गुरु की कृपा से ही गोविंद के दर्शन हो पाते हैं।
वाह। लेकिन अगर हरि कृपा हमारे ऊपर नहीं है तो हमें संत का आश्रय नहीं मिलेगा?
नहीं मिलेगा। मैं बार बार कह रहा हूँ, विषय ही आपने अलग अलग कर दिया ना, दो, दोनों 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 चैप्टर अलग अलग है।
नहीं, मैं अभी अब पहले ही चैप्टर पे आ रहा हूं। तो हरि की कृपा अगर हमारे ऊपर है
हरि की कृपा तो सामान्य सब संत, सामान्य संत मिल जाएंगे। और
हाँ, इसी विषय पे मैं आ रहा हूं
और और गुरु जो होता है ना, वो उसकी विलक्षणता तो बहुत बहुत विचित्र है।
जी, थोड़ा सा उसके ऊपर प्रकाश डाल देंगे।
गुरु गुरु अहेतुक वो, वो, वो हरि की कृपा की भी अपेक्षा नहीं करता।
गुरु
गुरु कोई अपेक्षा नहीं
जी,
करता, हरि उसकी अपेक्षा करे। तुमसे अधिक गुरु ही जी जानी।
हम्म।
गुरु श्री हरि से अधिक बड़ा होता है,
जी,
पर गुरु हरि नहीं होता। आजकल गुरु हरि कहने लगे हैं, ये गलत है।
अच्छा, नहीं, आज की तारीख में तो प्रचलन ये हो रहा है कि शिष्य जो है वो अपने गुरु का परिचय बन जाता है, वो खुद ही मतलब चेला जो है वो गुरुजी से ज्यादा।
ठीक, ऐसा ऐसा कभी हो ही नहीं सकता।
जी।
गुरु गुरु ही रहेगा, चेला चेला ही रहेगा।
नहीं, कलयुग के लौकिक दृष्टिकोण के हिसाब से जिसके कारण हम लोगों को असुविधा होती है और जिसके कारण हमारी व्यथा में वृद्धि होती है, व्यथा समाप्त नहीं होती, तो इसका क्या कारण है?
ठीक है, जो जो
क्या हम धर्म के मर्म को समझ नहीं पा रहे या समझा नहीं पा रहे?
हाँ हम समझ नहीं पा रहे, नहीं हम समझ हम समझ नहीं पा रहे हैं और समझा भी नहीं पा रहे हैं।
जिनसे जी तो फिर कैसे मार्ग निकलेगा गुरुदेव?
बस भगवान निकालेंगे, गुरुदेव निकालेंगे, गुरुदेव गुरुदेव के चरण को पकड़े रहिए, निकल जाएगा। भरोसो दृढ़ इन चरणन केरो, श्री बल्लभ नख चंद्र छटा बिनु, सब जग माहे अधेरो।
नहीं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद गुरुदेव। बस ऐसी कृपा आप हम सब पे बनाए रखें, क्योंकि बहुत से सामान्य से प्रश्न थे जो आम जनता में प्रचलित होते रहते हैं, जिसके कारण हमारे अंदर भ्रम पैदा होता है। तो आज आपका हृदय से धन्यवाद कि आपने कुछ हमारे भ्रमों का निवारण किया। ऐसी कृपा बस बनाए रखें।
नहीं, मैं तो चूंकि एक संप्रदाय का जगत गुरु हूँ, मैंने कहा है कि तीन तीन कैटेगरीज हैं, तीन श्रेणियां हैं, गुरु, जगत गुरु और सदगुरु।
जी। जी। सदगुरु जी।
सदगुरु केवल एक शिष्य अपने शिष्य भर की जिज्ञासा का समाधान करता है, और जगत गुरु संसार के सभी शिष्यों की जिज्ञासाओं का समाधान करने की पात्रता रखता है।
जी। जी।
इसे जगत गुरु शाश्वतम तुरीयमेव केवलम।
जी। नहीं तो हम अभिभूत हैं कि हमारे ऊपर सदगुरु की कृपा से जगत गुरु की कृपा हमें लगातार मिल रही है। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हरिहर तीर्थ में उपस्थित होकर हम सबको अपनी कृपा से अभिभूत किया। हम अनुग्रहित हैं।
जय श्री सीताराम।
जय श्री सीताराम गुरुदेव।